लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस के चौथे चरण की वोटिंग तेरह मई को होगी। इस फेज में दस राज्यों की छियानबे सीटों पर वोट डाले जाएंगे। इस चरण में उत्तर प्रदेश की तेरह सीटों पर उम्मीदवारों की किस्मत का फैसला होगा। इसमें अकबरपुर, बहराइच, इटावा, खीरी, धौरहरा, सीतापुर, हरदोई, मिश्रिख, उन्नाव, फर्रुखाबाद, कन्नौज, शाहजहांपुर और कानपुर में वोटिंग होगी। इन सीटों पर एक सौ तीस उम्मीदवार मैदान में हैं। चलिए आपको बताते हैं कि किन सीटों पर किसके बीच मुकाबला है। सबसे पहले बात करते हैं अकबरपुर लोकसभा सीट की। चौथे चरण में उत्तर प्रदेश की अकबरपुर लोकसभा सीट पर मतदान होना है। इस सीट पर बीजेपी ने मौजूदा सांसद देवेंद्र सिंह भोले को उम्मीदवार बनाया है। उनके पास जीत की हैट्रिक बनाने का मौका है। उधर समाजवादी पार्टी ने पूर्व सांसद राजाराम पाल को मैदान में उतारा है, जबकि बहुजन समाज पार्टी ने राजेश द्विवेदी को उम्मीदवार बनाया है। अब बात करते हैं बहराइच लोकसभा सीट की। बहराइच लोकसभा सीट से बीजेपी ने इस बार अपना उम्मीदवार बदल दिया है। पार्टी ने अरविंद गोंड को इस सीट से समाजवादी पार्टी ने रमेश गौतम को उम्मीदवार बनाया है, जबकि बहुजन समाज पार्टी ने ब्रजेश कुमार सोनकर पर दांव लगाया है। इटावा सीट की अगर बात करें तो इटावा लोकसभा सीट पर भी चौथे चरण में मतदान होना है। इस सीट पर बीजेपी ने मौजूदा सांसद रामशंकर कठेरिया को मैदान में उतारा है। बीजेपी के पास जीत की हैट्रिक बनाने का यहां भी मौका है। समाजवादी पार्टी ने जितेंद्र दोहरे को उम्मीदवार बनाया है। बहुजन समाज पार्टी ने पूर्व सांसद सारिका सिंह पर दांव लगाया है, यानी कि सीट पर भी त्रिकोणीय मुकाबला होता दिख रहा है। अब बात करेंगे सीतापुर लोकसभा सीट की। सीतापुर लोकसभा सीट से बीजेपी ने मौजूदा सांसद राजेश वर्मा को ही मैदान में उतारा है। राजेश वर्मा दस साल से सांसद हैं, लेकिन एक बार फिर पार्टी ने उन पर भरोसा जताया है। पिछले चुनाव में उन्होंने एक लाख से ज्यादा वोटों से जीत दर्ज की थी। इंडिया गठबंधन की तरफ से कांग्रेस ने राकेश राठौड़ को उम्मीदवार बनाया है, जबकि बीएसपी ने बीजेपी छोड़कर आए महेंद्र यादव को मैदान में उतारा है। यानी कि इस सीट पर सपा की तरफ से प्रत्याशी नहीं है, कांग्रेस गठबंधन का प्रत्याशी है। अब बात करेंगे खीरी लोकसभा सीट की। खीरी लोकसभा सीट से बीजेपी ने मौजूदा सांसद अजय मिश्रा टेनी को उम्मीदवार बनाया है। टेनी लगातार दस साल से सांसद हैं, जबकि समाजवादी पार्टी ने उत्कर्ष वर्मा पर दांव लगाया है। बहुजन समाज पार्टी ने पंजाबी समुदाय से आने वाले युवा अंशय कालरा को उम्मीदवार बनाया है। वहीं अगर धौरहरा लोकसभा सीट की बात करें तो धौरहरा सीट से बीजेपी ने मौजूदा सांसद रेखा वर्मा पर भरोसा जताया है। रेखा वर्मा पिछले दस साल से सांसद हैं, जबकि समाजवादी पार्टी ने आनंद भदौरिया पर दांव लगाया है। इस सीट पर बीएसपी ने श्याम किशोर अवस्थी को उम्मीदवार बनाया। बता दें कि श्याम किशोर अवस्थी बीजेपी के बागी हैं और आनंद भदौरिया को पिछली बार भी सपा ने यहां से प्रत्याशी बनाया था, लेकिन उनको हार मिली थी। यानी कि बीजेपी इस सीट पर भी हैट्रिक लगाने की तैयारी कर रही है। हरदोई लोकसभा सीट पर पिछले दस साल से बीजेपी का कब्जा है। इस बार फिर से मौजूदा सांसद जयप्रकाश रावत को मैदान में उतारा गया है।
जबकि समाजवादी पार्टी ने पूर्व सांसद उषा वर्मा को उम्मीदवार बनाया है। बहुजन समाज पार्टी ने भीमराव अंबेडकर को उम्मीदवार बनाया है। मिश्रिख लोकसभा सीट की अगर बात करें तो अनुसूचित जाति के लिए यह आरक्षित सीट है। इस सीट पर बीजेपी का साल दो हज़ार चौदह से कब्जा है। बीजेपी ने मौजूदा सांसद डॉक्टर अशोक रावत को एक बार फिर से मैदान में उतारा है, जबकि इंडिया गठबंधन की तरफ से समाजवादी पार्टी ने संगीता राजवंशी को टिकट दिया है। बीएसपी ने इस सीट से डॉक्टर बी आर अहिरवार को मैदान में उतारा है। उन्नाव लोकसभा सीट से बीजेपी ने मौजूदा सांसद साक्षी महाराज को मैदान में उतारा है। साक्षी महाराज के पास जीत की हैट्रिक बनाने का मौका है। पिछले चुनाव में साक्षी महाराज ने तीन लाख से अधिक वोटों से जीत हासिल की थी। इस सीट पर समाजवादी पार्टी ने अनु टंडन को मैदान में उतारा है। बीएसपी ने अशोक पांडे पर दांव लगाया। बता दें कि अनु टंडन कांग्रेस से सपा में शामिल हुई थी। फर्रुखाबाद लोकसभा सीट की अगर बात करें तो इस सीट पर साल दो हज़ार चौदह से बीजेपी का कब्जा है। दो बार से मुकेश राजपूत सांसद हैं। एक बार फिर पार्टी ने मुकेश राजपूत पर दांव लगाया है, जबकि इंडिया गठबंधन की तरफ से समाजवादी पार्टी ने डॉक्टर नवल किशोर शाक्य को उम्मीदवार बनाया है। बीएसपी ने क्रांति पांडे को मैदान में उतारा है। कन्नौज सीट की लड़ाई अब की बार दिलचस्प हो गई है। समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव खुद चुनावी मैदान में हैं, जबकि बहुजन समाज पार्टी ने अकील अहमद पट्टा को उम्मीदवार बनाया है। बीजेपी ने मौजूदा सांसद सुब्रत पाठक को ही फिर से मैदान में उतारा है। अब बात करें शाहजहांपुर लोकसभा सीट की तो शाहजहांपुर से बीजेपी ने मौजूदा सांसद अरुण कुमार सागर को मैदान में उतारा है। पिछले चुनाव में अरुण कुमार सागर ने ढाई लाख से ज्यादा वोटों से जीत हासिल की थी। समाजवादी पार्टी ने ज्योत्सना गोंड को मैदान में उतारा है। बीएसपी ने दोदराम वर्मा को यहां से टिकट दिया है। कानपुर सीट की अगर बात करें तो कानपुर सीट से भारतीय जनता पार्टी ने मौजूदा सांसद का टिकट काट दिया है। पार्टी ने रमेश अवस्थी को उम्मीदवार बनाया है, जबकि इंडिया गठबंधन की तरफ से कांग्रेस ने आलोक मिश्रा को मैदान में उतारा है, जबकि बहुजन समाज पार्टी ने कुलदीप भदौरिया पर यहां से दांव लगाया है। तो ये थी वो तेरह सीटें जहां पर यूपी में चौथे चरण में चुनाव होना है और ये चुनाव दिलचस्प होने वाला है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।